नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है हेनरी 4 पार्ट सेकंड, जो William Shakespeare के द्वारा लिखा गया था। इस वीडियो का टॉपिक रहेगा आपको story जो है उसको मेन रूप से समझाना, क्योंकि इसके कैरेक्टर को हमने पहले ही देख लिया है और सब कुछ समझ लिया है इसके पार्ट 1 में। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो आप उसे पहले देख लें। टाइम बर्बाद ना करते हुए हम लोग चलेंगे story की तरफ। दोस्तों मेरा नाम है एहसन और आप देख रहे हैं Sn Ki Pathshala. आगे बढ़ते हैं, समझने की कोशिश करते हैं ईजी वे में। जो भी बात है आपको मैं बताऊंगा उसको आप नोट डाउन भी कर सकते हैं अगर आप इसको लंबे समय तक याद रखना चाहते हैं तो। याद रखिए, it is a history play by William Shakespeare believed to have been written between 1596 to 1599। यानी कि यह एक हिस्ट्री प्ले है, ये आपको पहले ही बता चुका हूँ मैं। और यह माना जाता है कि यह 1596 से 1599 के मध्य में लिखा गया था। क्लियर नहीं है, बस माना जाता है। It is the third part of a tetralogy. Tetralogy का मतलब होता है चार प्ले का संग्रह, उसका ये थर्ड पार्ट है, यानी कि इसका फोर्थ पार्ट भी आएगा। इसके बाद की वीडियो में हम लोग जो बात करेंगे। अब देखिए दोस्तों, Shakespeare का जो टेट्रालॉजी है, उसके जो टेट्रालॉजी की बात करें से ये प्ले जो है संबंधित है, उसके पहले पार्ट में हम लोग को मिलता, मतलब इसके पहले दो प्ले हैं जो वो है रिचर्ड सेकंड और King Henry 4 part 1। इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दी है और आप इसको देख सकते हैं। बहुत ही ईजी लैंग्वेज में बनाया गया है जिसे आप अच्छे से समझ सकें। और इसके बाद एक प्ले आएगा, वो होगा Henry king Henry four, sorry fifth, king Henry fifth. उस पर वीडियो मैं आपको जल्द ही प्रोवाइड करूंगा। तो इसके पहले के जो पार्ट है उसको आप देख लीजिए, और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट्स में लिखकर पूछ सकते हैं। I have already uh, made videos on different kind of history plays written by William Shakespeare and sonnets too. माने कि मैंने सोनेट पर भी वीडियो बनाई है, आप उसे भी देख सकते हैं। I card जो भी आ रहा होगा उस पर, नहीं तो आप चैनल के डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं या फिर आप एंड स्क्रीन में देख सकते हैं, वीडियोस आपको मिल जाएंगे। और नहीं तो आप चैनल में जाकर देख, देख सकते हैं, वहाँ आपको मिल जाएगा। Now without wasting the time, let move to the play. So friends, आज की वीडियो का मेन पर्पज़ यही रहेगा कि मैं आपको story जो है उसको अच्छे से समझाऊं, हर एक बात आपको अच्छे से समझ में आ जाए, बस आपको यही देखना है। इसमें कैरेक्टर वगैरह जो भी इंपॉर्टेंट होंगे लगेंगे मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, नहीं तो पहले पार्ट में जो कैरेक्टर हैं उन्हीं से ये कहानी समझ में आ जाएगी। तो हम लोग को ज़्यादा मगजमारी करने की आवश्यकता नहीं है, केवल समझना है। पहले पार्ट में हमने जो देखी थी उसको थोड़ा सा यहाँ पर देखना होगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तो पहले पार्ट में हमने क्या देखा था कि इसमें श्रूसबरी के बैटल में जो विलेन होता है हॉटस्पर, उसको प्रिंस हॉल के द्वारा मार गिराया जाता है और किंग हेनरी अपने बेटे से जो नकारा समझते थे उसको, अपने बेटे को, उससे अब खुश हो जाते हैं और उसके अंदर देखते हैं कि बदलाव आ रहा है और उनको अच्छा लगता है। अब आगे की कहानी जो है वही हम लोग को देखने में मिलती है King Henry 4 part 2 में। ठीक है, इसमें याद रखिएगा प्लॉट में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा। तो इसका प्लॉट मेनली रखा गया है burden of power. King Henry 4 जो है वो अब बूढ़े हो गए हैं, तो उन पर जो पावर है उसका बर्डन लगने लगा है। ओल्ड एज तो होगा ही क्योंकि वो बूढ़े हो गए हैं तो, और वो पश्चाताप करते हैं क्यों, क्योंकि उनका जो गद्दी हथियार थे वो रिचर्ड सेकंड से, उसके बारे में है ये बात। फिर क्या है कि प्रिंस हॉल का इसमें कोरोनेशन होगा, माने क्राउन, क्राउन उनको दिया जाएगा, वो एक्सेप्ट करेंगे क्राउन को और अब वो राजा बनेंगे। इसी पार्ट में वो राजा बन जाएंगे और आगे की कहानी आगे देखेंगे।
तो याद रखिए इसकी कहानी जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। बाद की कहानी को समझने के लिए हम देखते हैं कि जो King Henry 4 part 1 के बाद की कहानी है वो श्रूसबरी के मैदान में हॉटस्पर के मरने के बाद यानी कि पश्चात प्रारंभ होती है, जहां बचे हुए जो रेबल्स हैं, जैसे रेबल्स मैंने आपको पहले ही क्लियर किया है कि archbishop of York, Lord Mowbray, Lord Hastings, ये फिर से राजा हेनरी जो है फोर उनको खिलाफ साजिश करते हैं और उनको गद्दी से हटाने की फिर से साजिश में लग जाते हैं, जुड़ जाते हैं। देखिए याद रखिएगा इधर King Henry 4 वॉर से क्या होता है कि वॉर के कारण और अपने प्रिंस हॉल जो उनके बेटे हैं उनके चिंता के कारण समय से पहले बूढ़े होने लगे हैं। मतलब कि उनको चिंता है कि जो उनका बेटा अभी अभी बहुत बहादुरी का काम किया है, अभी अभी उसने हॉटस्पर को मार गिराया है, वो आगे क्या करता है, फिर से वो सरायों में जाने लगता है, फिर से अपने उन जुआरी दोस्तों के साथ रहने लगता है। इस कारण से उनका हेल्थ जो है वो बिगड़ता जा रहा है, स्वास्थ्य खराब होता जा रहा है और इसी को लेकर वो चिंतित हैं। प्रिंस हॉल ने अपने टीनेज की अधिकांश टाइम को टावर्न्स में जुआरी और शराबी साथियों के साथ बिताया है। हॉल के कुछ दोस्तों ने, जिसमें फॉलस्टाफ और आ, याद रख सकते हैं जो है वो श्रूसबरी के युद्ध में उसका साथ दिया था। तो after the war they have on wealth, power and so on, मतलब युद्ध के बाद उनको पावर मिल जाती है, धन मिलता है, इस कारण से फॉलस्टाफ को एक सेना का कैप्टन भी बना दिया गया है और उसको एक नया काम दिया गया है, वो मैं आपको आगे बताता हूँ। याद रखिएगा फॉलस्टाफ बन तो गया है कैप्टन, लेकिन वो आज भी लंदन के जो गली हैं, शराब खाने हैं, वहाँ पर शराब पीता रहता है, ठीक है। और उसका काम है कि वो आगे आने वाले युद्ध के लिए यंग मैन यानी कि नौजवान सैनिकों की भर्ती करे जो किंग की तरफ से आगे आने वाले युद्ध में लड़ेंगे। तो इसके लिए वो गांव-गांव घूमता है, कंट्री साइड इलाकों में घूमता रहता है। इसी बीच क्या होता है, प्रिंस जो है उनको पता चलता है कि उनके पिता के मरने के बाद उन्हीं को सत्ता संभालनी होगी, यानी कि प्रिंस हॉल, ठीक है, तो उनको संभालनी होगी। So he vow to change his ways of living and become responsible. इसलिए वो क्या करते हैं कि प्रतिज्ञा लेते हैं, वॉ करना, ठीक है, कि वो अपने तरीकों को बदल देंगे, अपने रहने दहने का ढंग जो है उसको बदल देंगे और वो रिस्पॉन्सिबल हो जाएंगे। अब वो अपने पुराने साथियों का साथ रहना जो है उसको छोड़ते हैं या फिर कम कर देते हैं और अपने राज्य काज में ध्यान या काम लगा में जो है उसमें ध्यान लगाने लगते हैं। <coughs> सॉरी, देखिए फ्रेंड्स, इस प्ले में दम नहीं है, क्योंकि अगर आपने पहले का प्ले जो है उसको समझ लिया है तो इसमें केवल story ही आपको समझनी है, इसके बाद क्या होता है। जैसे मान लीजिए हमने देखा था बाहुबली पार्ट 1, बाहुबली part 2, ठीक है, तो अगर पहला story समझ में नहीं आती तो हम लोग समझ नहीं पाते कि एक्चुअली है क्या, इसमें क्या होता है, ठीक है। तो वही है, एक दोनों से जो जुड़े हुए प्ले हैं, एक को समझ लिया अगर पहले तो दूसरे को समझना आसान हो जाएगा।
ये जो कहानी है वो क्या करती है, ये जो हिस्ट्री प्ले है वो पिछले जो कहानी है उसको प्रोसीड करती है, माने आगे बढ़ता है। सो उसके थीम और मोटिव दोनों ही सेम रहते हैं। इसमें वही है, गद्दी के लिए लड़ाई करना, गद्दी हथियाना, ये सब चलते रहेगा इसमें। Rebel leaders like Archbishop of York, Lord Mowbray, Lord Hastings ये साथ मिलकर फिर से किंग हेनरी से बैटल करने के लिए अपनी सेनाओं को ग्लॉस्ट्री के, देखिए अब यहाँ देखिएगा, गॉल्स, गॉल्ट्री के, सॉरी गॉल्स्ट्री बोलते हैं, गॉल्ट्री के जंगल में गैदर करते हैं, माने इकट्ठा करते हैं अपने सेनाओं को। परंतु जब किंग ऑफ नॉर्थम्बरलैंड अपनी सेना देने से सहायता करने से मना कर देते हैं, तब रेबल्स लीडर्स निराश हो जाते हैं। रेबल मतलब विद्रोही जो सैनिक लीडर्स हैं वो निराश हो जाते हैं। यहाँ नोट करिएगा एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, ये एक्स्ट्रा एडिशनल बात है कि यह दूसरी बार है जब किंग नॉर्थम्बरलैंड ने सहायता करने से इनकार कर दिया है। पहली बार उन्होंने श्रूसबरी के में जो बैटल हुआ था उसमें इनकार कर दिया था सैनिक देने से, और इसका कारण क्या हुआ था कि उसका खुद का पुत्र हॉटस्पर मारा गया था। दूसरा बार है जब ये रेबल्स लोग उनसे सहायता मांग रहे हैं, फिर भी वो ऐसा कर रहे हैं। इधर किंग हेनरी का छोटा बेटा जो है वो प्रिंस जॉन है, जो राजा के सेना को लीड करता है और विद्रोहियों से मिलने के लिए जाता है जंगल में, वहीं जहां पर वो जंगल में रुके हुए हैं, इकट्ठा हो रहे हैं वहां पर। प्रिंस जॉन धूर्त है, याद रखिएगा, और बहुत ही चतुर है। ऐसा प्रिंस जो बहुत चतुर है, अपने भाई से एकदम डिफरेंट है वो। पहले वो कहता है कि वो रेबल्स की सारी डिमांड को मांग लेगा, है ना, उनकी बातों को समझेगा और उनके बात को राजा के सामने प्रस्तुत करेगा। परंतु जैसे ही वो अपने सैनिकों को घर वापस भेज देते हैं, जितने भी रेबल्स होते हैं, कि अब तो टेंशन नहीं है, हमारी बातों को मान लिया जाएगा, तो उनको घर भेज देते हैं कि अब तुम लोग जाओ। तो क्या किया जाता है कि उस समय वो क्या करता है कि उन लोगों को गिरफ्तार कर लेता है, जो रेबल्स लोग वहाँ होते हैं उनको गिरफ्तार कर लेता है, क्योंकि उनके सैनिक नहीं होते हैं, और उन पर आरोप लगाता है कि उन्होंने विद्रोह किया है, राजद्रोह किया है, इसी कारण से उनको अब बंदी बना लिया जाएगा। बहुत सारे विद्रोहियों का क्या होता है कि यहाँ पर जिसके प्रिंस हॉल हैं तो वहाँ बहुत सारे विद्रोही लोग होते हैं जो उनका विद्रोह विरोध करते हैं, लेकिन प्रिंस जॉन इनकी किसी बात को नहीं सुनता है, उन्हें मरवा देता है। अब याद रखिए, ये कहानी जो है King Henry 4 की तरफ शिफ्ट होती है। अभी तक हम लोग बात कर रहे थे प्रिंस हॉल की, प्रिंस जॉन की, अब आगे कहानी जो है शिफ्ट होती है हमारे किंग की तरफ, जो लंदन के महल में है, जहां किंग बहुत तेज़ी से बीमारी का शिकार होते जा रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा बीमार होते जा रहे हैं। उनको चिंता है कि जब उनकी मौत हो जाएगी तो उनका मनमौजी और आवारा पुत्र प्रिंस हॉल जो है वो राजा कैसे बनेगा और कैसे राजकाज संभालेगा और वो कैसा राजा होगा। अपने पिता के हालत के बारे में जानकर प्रिंस हॉल महल में तुरंत आते हैं। वह अपने पिता से मिल, मिलता है और साथ में उनकी हालत देखकर उसे बहुत बुरा लगता है।
उसके पिता राजगद्दी को लेकर अपनी चिंता व्यक्त करते हैं और उसको जुबान देने के लिए कहते हैं। प्रिंस हॉल अपनी जुबान देता है अपने पिता को और शपथ लेता है कि वह एक जिम्मेदार राजा बनेगा और अपने प्रजा का ध्यान रखेगा। उसके पिता उसे माफ़ कर देते हैं और इसके बीच ही उनकी मृत्यु हो जाती है। देखिएगा, ये थोड़ा कहानी लंबी चला है, मतलब छोटा नहीं है, मैंने केवल उन पॉइंट्स को लिया है कि मैं स्टोरी को क्लियर कर सकूँ, ठीक है। तो अगर कुछ छूट जाए तो I am really sorry for that. आगे बढ़ते हैं। प्रिंस हॉल अब किंग हेनरी फिफ्थ के रूप में गद्दी पर बैठते हैं जब उनके पिता की मृत्यु होती है तब। और लॉर्ड चीफ जस्टिस, जो कानून के निर्माता माने जाते हैं वहाँ पर, जो कानून की रखवाली करते हैं, वो उनके सामने प्रतिज्ञा लेता है कि वह उनको अपने पिता के समान ही देखेगा, क्योंकि अब उनके पिता तो रहे नहीं, अब पिता कौन हो गए, तो लॉर्ड चीफ जस्टिस को ही पिता के समान मानेगा और उनके सहायता से वो राजकाज संभालेगा और सही से अपने कर्तव्यों का पालन करेगा। इधर विद्रोहियों को मार दिए जाने के बाद हॉल को औपचारिक राजा बना दिया जाता है। पहले वो अनौपचारिक राजा रहता है, ठीक है, मैंने नॉर्मल उसको का घोषणा की गई है, अब वो औपचारिक रूप से राजा बना दिया गया है और नाम उसका रख दिया गया है king Henry the fifth. King Henry the fifth के नाम से वो राजा बना जाता है, उसको ताज पहना जाता है। और मैंने बोला था ही आपको कि king Henry four part second हम लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन यहीं पर किंग हेनरी फिफ्थ की भी बात होने वाली है और यहीं से अगली जो स्टोरी होगी वो किंग हेनरी फिफ्थ पर होगी। तो ये सब बहुत ईजी है अगर इसको आप क्रम वाइज पढ़ते हैं तो, जिससे कि आपको स्टोरी जो है बहुत ईजिली क्लियर हो जाएगी। जिसको, जिसने भी मेरी पहले वीडियो देख ली है तो उसको याद रखिएगा सेकंड वीडियो अच्छे से समझ में आएगा। और जिन लोगों ने रिचर्ड सेकंड से देखते हुए आ रहे हैं, किंग जॉन से देखते हुए आ रहे हैं वीडियो को, तो उनके लिए तो एकदम मतलब समझ लीजिए कि बहुत ईजी होता है डिस्क्राइब करना इस प्ले को। ये केवल ग्रेजुएशन लेवल के लिए मेरा वीडियो नहीं है, ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो इन प्लेस को ईजी लैंग्वेज में समझना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं दो मिनट का वीडियो बना करके मैं आपको या पाँच मिनट का वीडियो बना करके आपको फैक्ट बता दूं कि इसमें है क्या। मैं कहानी को पूरा क्लियर कर देना चाहता हूं इन वीडियोज़ में, इसलिए मैं आपको ऐसे बना रहा हूं और ऐसे बता रहा हूं, ठीक है। तो ताज पहन लेते हैं कौन, तो prince Hal king Henry fifth के नाम से ताज पहनते हैं। जब ये बात इनके दोस्त फॉलस्टाफ को पता चलती है, यानी उनको और साथ में उनके जो और मित्र होते हैं, जुआरी मित्र वगैरह, तो उनको पता चलती है, तो वो बधाई देने के लिए लंदन आते हैं। याद रखिएगा वो बहुत लंबी यात्रा तय करने के बाद लंदन पहुंचते हैं। ये प्ले यूट्यूब में एक्चुअली इसका एक प्ले भी अवेलेबल है, अगर आप देखना चाहें तो उस प्ले को भी ओपन करके देख सकते हैं, इंग्लिश वर्जन में ही है, लैंग्वेज में है, ठीक है। और वो एक्चुअली मैंने बताया ना इसको, ये सब ड्रामा है तो स्टेज पर एक्ट किया गया है, तो उतना कुछ खास आपको इंटरेस्टिंग मूवी जैसा नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप पढ़ने वाले हैं तो आपके लिए वो सही है। आप सर्च करिएगा यूट्यूब में आपको मिल जाएगा। बट इसके मध्य में ही जब वो लंदन आते हैं तब क्या होता है कि पब्लिक के सामने रास्ते पर ही क्या होता है, अभी पब्लिक के सामने रास्ते पर फॉलस्टाफ को ऑर्डर देते हैं। अभी आपका जो प्रिंस हॉल थे उनके मित्र, वो अब प्रिंस हॉल नहीं रह गए हैं, वो किंग हेनरी फिफ्थ बन गए और उनको ऑर्डर देते हैं कि उनका अब उनसे कोई नाता नहीं है। मैंने फॉलस्टाफ और उन जुआरी मित्रों, शराबी मित्रों से कोई मात्रा मतलब सॉरी मित्रता नहीं है और कोई नाता नहीं है।
है ना। और उनको साथ में ये भी दे बोलते हैं कि अब तुम मेरे और मेरे कोर्ट के दस मील के दायरे में भी नहीं आना, मतलब नज़र मत आना। वो भी कहते हैं कि तुम लोगों के चलते ही मेरी ऐसी अवस्था हुई थी और मैं ऐसा बिगड़ करके बन गया था। अगला है बात समझिएगा कि जो फॉलस्टाफ है एक बहुत ही वीटी कैरेक्टर है। वो केवल बधाई देने के बहाने नहीं आया था यहाँ पर, वो फॉल हॉल को अपना दोस्त मानता था। तो जब समझा कि उसको, जब ये जानकारी मिली कि उसके मित्र जो हैं वो अब राजा बनने वाले हैं, तो वो वहाँ से चलता है कि अब उसे भी कोई एक पदवी मिलेगी और वो और भी ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएगा, धनी हो जाएगा। ठीक है, बहुत चालाक बनाया गया है। देखिए जो William Shakespeare है ना, वो अपने प्ले में केवल और केवल फैक्ट क्लियर नहीं करते हैं, यहाँ पर एक कुछ ऐसे विटी कैरेक्टर को रखते हैं जो प्ले में एक जान सी भर देते हैं, और उसमें से ही है फॉलस्टाफ। ठीक है, अब देखिएगा चूंकि पदवी तो मिली नहीं और उनके मित्र ने यानी कि जो अब राजा बन गए हैं उन्होंने उसको भी निकाल दिया, बोल दिया कि अब दस मील के दायरे में मेरे सामने तुम आना ही मत। तो वो बहुत निराश होकर के वहाँ से चले जाते हैं सारे के सारे मित्र। यहाँ तक I think clear होगा। इसके बाद King Henry the fifth France पर आक्रमण करने के लिए, फ्रांस है उस पर आक्रमण करने के लिए कोर्ट में जाते हैं और सभा और योजना बनाने की तैयारी करने लगते हैं। और यहीं पर यह प्ले जो होती है खत्म होती है, story इसकी यहीं खत्म।